इस वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे ईसीआई स्वीडन टी टेन के दोस्तों आज के होने वाले मैच नंबर टू के बारे में। दोस्तों आज का मैच नंबर टू देखो तो इलेस्टोनिया और दोस्तों स्वीडन टीम के बीच खेला जाएगा। हाँ, यह मैच दोस्तों स्टार्ट होगा आपका दोपहर के दो बज के तीस मिनट से, ठीक ना। इस वीडियो में दोस्तों आपको इस मैच से रिलेटेड मैंने अपना स्मॉल लीग का फाइनल टीम शेयर कर दिया है विथ दोस्तों प्रॉपर स्टैट्स। साथ ही साथ यदि आप खुद से टीम बनाना चाहते हो तो आपको किस प्लेयर को ग्यारह एज ए स्मॉल लीग में ट्राई करना है, हाँ किस प्लेयर पे दोस्तों आप रिस्क ले सकते हो, किस तरह से प्लेयर को आपको रोटेट करना है, कैप्टन बीसी दोस्तों आपके लिए इस मैच में डिसाइडिंग फैक्टर रहेंगे, तो आप स्मॉल लीग में किन के साथ जा सकते हो, जीएल में थोड़ा सा डिफरेंट जाना चाहते हो तो किसको ट्राई कर सकते हो, सभी कुछ क्लियर कट आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। तो दोस्तों यदि आप इस मैच में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, वीडियो पूरा वॉच कीजिएगा, कोई क्वेश्चन हो आप नीचे कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। और जो भी दोस्तों मैं टीम दिया हूं, यदि टॉस को ध्यान में रखते हुए या प्लेइंग इलेवन को ध्यान में रखते हुए कोई भी चेंजेस करना होगा तो फाइनल कॉम्बिनेशन में आपको फिर से अपडेट करके टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा। हाँ, आप सभी दोस्त टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा। साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। जाइए दोस्तों टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए। और साथ ही साथ दोस्तों यदि अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट कोशिश कीजिएगा नोटिफिकेशन का घंटी बजा दीजिए, जिससे दोस्तों आने वाले वीडियो का आपको इजीली नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, ठीक ना दोस्तों। बात करें दोस्तों हम लोग इलोस्टोनिया और दोस्तों स्वीडन के मैच में कॉम्बिनेशन कैसे बनाएंगे, तो दोस्तों इस मैच का कॉम्बिनेशन हम लोग स्टार्ट करते हैं विकेट कीपिंग सेक्शन से। विकेट कीपिंग सेक्शन में आएगा तो दोस्तों आपको फर्स्ट ऑप्शन मिलेगा आईजूबैक, जो आपके लिए भाई देखो सबसे इंपॉर्टेंट ऑप्शन है, ठीक ना। इस मैच में आप किसी को लो विकेट कीपिंग से मुझे नहीं मालूम, लेकिन ये आपके टीम में होने चाहिए क्योंकि बेहतरीन फॉर्म में चल रहे हैं और साथ ही साथ सभी मैच में ओपन बैटिंग कर रहे हैं और सभी के टीम में रहेंगे, तो ये रिस्क मत ही लेना, ठीक ना, टीम में आप रख सकते हैं। फिर नीचे आएगा एस अली। अब दोस्तों देखो एस अली पे आप रिस्क ले सकते हो, स्मॉल लीग में ट्राई कर लेना, लेकिन ऐसा नहीं कि मिनी जीएल ग्रैंड लीग में भी रखना इंपॉर्टेंट है। आप वहां पे दोस्तों इनको ड्रॉप करके रिस्क भी ले सकते हो क्योंकि इनका परफॉर्मेंस अभी तक एवरेज रहा है। स्टार्टिंग का दो मैच उतना अच्छा नहीं गया, लास्ट दो मैच थोड़ा सा ठीक गया, लास्ट मैच में सिक्सटी प्लस स्कोर करके आ रहे हैं, तो इसी वजह से मैं रिकमेंड करूंगा स्मॉल लीग में आप रख लीजिएगा, लेकिन जीएल और मिनी जीएल में आप रिस्क इन पे ले सकते हैं। लास्ट ऑप्शन दोस्तों आपको एच हुक का ऑप्शन मिलेगा। खिलाड़ी बहुत ही दोस्तों कमाल का है, लेकिन इस टूर्नामेंट में आपको ज़्यादा पॉइंट नहीं देगा। रीजन क्या है दो-, दोस्तों, बंदा छः नंबर पे बैटिंग करने आ रहा है और इससे पहले दोस्तों जब ये लास्ट ईयर ये खेले थे तो ये सभी मैच में ओपन बैटिंग कर रहे थे और आपको चार मैच में दो सौ चौबीस रन स्कोर किए थे, लेकिन इस साल इनका बैटिंग पोजीशन छः नंबर कर दिया गया है, जिससे दोस्तों आप समझ सकते हो टी टेन जैसे टूर्नामेंट में जहाँ पे साठ बॉल का मैच होता है वहाँ पे यदि कोई बैट्समैन इतना नीचे बैटिंग करने आएगा तो उसको बहुत ज़्यादा बॉल मिलेगा नहीं कि आपको दोस्तों मैक्सिमम स्कोर करके दे। इसी वजह से हम लोग इन्हें इग्नोर करके चल सकते हैं।
अब बात करें दोस्तों हम लोग बैटिंग सेक्शन, तो बैटिंग सेक्शन से एस राहिम आपके टीम में होने चाहिए दोस्तों। बॉलिंग नहीं कर रहे हैं इस टूर्नामेंट में, बट कोई नहीं, आपको दोस्तों बैटिंग से ही पॉइंट दे दे रहे हैं और ओपन बैटिंग कर रहे हैं, इसलिए इंपॉर्टेंट है। फिर नीचे आएगा एस अहमद। एस अहमद का दोस्तों देखो टूर्नामेंट उतना अच्छा तो नहीं जा रहा है, बट ठीक है आप रख सकते हो, ठीक ना, क्योंकि ऐसा भी नहीं कि इन्होंने टोटली फ्लॉप परफॉर्मेंस किया है। आपको फर्स्ट राउंड बैटिंग करने आ रहे हैं और आपको बैटिंग से स्कोर कर रहे हैं, और I hope दोस्तों आने वाले मैच में बॉलिंग भी कर दे, क्योंकि बॉलर भी बहुत ही कमाल का है। फिर नीचे आएगा दोस्तों एच आर। आप दोस्तों इन्हें मैं रिकमेंड करूंगा ज़्यादा कि आप ऐसे कोई ऐप पे खेलते हो जहाँ पे दोस्तों तीन बैट्समैन रखना कंपलसरी होता है, वहाँ पे दोस्तों आप इन पे ज़्यादा फोकस करना, ठीक ना, क्योंकि यदि आप ऐसे कोई ऐप पे खेलते हो जहाँ पे दो बैट्समैन के साथ भी जा सकते हो, वहाँ पे आप इन पे रिस्क भी ले सकते हो, क्योंकि बंदा दोस्तों दो नंबर पे बैटिंग करने आ रहा है और बैटिंग से एवरेज सा परफॉर्मेंस किया है। फिर नीचे आएगा दोस्तों के जाहिद, जीएल में सिर्फ आप ट्राई करना, क्योंकि बैटिंग से तो आप उम्मीद रखना नहीं, किसी मैच में बॉलिंग कर दिया तो आपको बॉलिंग से पॉइंट दे जाएगा, ठीक ना, लेकिन कंसिस्टेंट बॉलिंग नहीं कर रहे, इसी वजह से इनका सिलेक्शन भी कम है और हम लोग अभी इग्नोर करके ही चलेंगे। फिर नीचे आएगा ए गोंडल। स्टार्टिंग के मैच में दोस्तों ये टॉप ऑर्डर में बैटिंग कर रहे थे, अभी भी टॉप ऑर्डर में आ रहे हैं, लेकिन परफॉर्मेंस बहुत ही खराब रहा है, इसी वजह से देखो तो ये लास्ट मैच इनको टीम खिलाई भी नहीं थी, तो that's why दोस्तों मैं भी अभी ड्रॉप ही कर रहा हूँ। यदि खेले भी तो जीएल में आप ट्राई कर सकते हो, ठीक ना, रिकॉर्ड अच्छा है बट दोस्तों परफॉर्मेंस भी तो आना चाहिए, तो इसलिए मैं अभी स्मॉल लीग में आपको नहीं बोलूंगा रखने के लिए। फिर नीचे आपको एक और ऑप्शन मिलेगा एस खान का, लेकिन एस खान का भी दोस्तों सेम प्रॉब्लम है, बैटिंग थोड़ा सा नीचे करने आ रहे हैं और बॉलिंग करते नहीं है। तो यदि दोस्तों इनका टॉप ऑर्डर में आपको नाम दिखे वन नंबर, टू नंबर या दोस्तों तीन नंबर, तब इंपॉर्टेंट रहेंगे, अदरवाइज आप इन्हें ड्रॉप कर सकते हैं। अब बात करें दोस्तों हम लोग ऑलराउंडर सेक्शन, तो ऑलराउंडर सेक्शन में बी महसीद इंपॉर्टेंट ऑप्शन है, बैटिंग नीचे कर रहे हैं तब भी आपको दोस्तों बैटिंग से स्कोर कर रहे हैं, और सबसे बड़ा प्लस पॉइंट दोस्तों आपको सभी मैच में एक से दो ओवर बॉलिंग कर रहे हैं। फिर नीचे आएगा दोस्तों एन बालूस, कैप्टन बीसी के एक बहुत ही शानदार ऑप्शन है दोस्तों, ड्रॉप करना नहीं है क्योंकि कमाल के बॉलर है, स्पीड बहुत अच्छा है। मैंने कल भी दोस्तों आपको ध्यान होगा इनके बारे में मैंने बताया था कि यदि ये खेलता है तो आपको आँख आँख बंद करके टीम में तो रखना ही है, साथ ही साथ कैप्टन बीसी कर लेना। लेफ्ट आर्म बॉलर है दोस्तों, विकेट टू विकेट बॉल करते हैं, स्पीड बहुत ही कमाल का है, बोल्ड एलबीडब्ल्यू मैक्सिमम टाइम करते हैं, और आपको ही मालूम है दोस्तों फैंटेसी में बोल्ड और एलबीडब्ल्यू पे आपको एक्स्ट्रा पॉइंट भी मिलता है, तो वहां पर भी आपको ये बेनिफिट देते हैं। और यदि बैटिंग का चांस मिल गया तो वो भी दोस्तों आपको करके दे देंगे, बैटिंग से भी अच्छा खासा हार्ड हिटिंग कर लेते हैं। फिर नीचे आएगा जेट जाहिद, आपको दोस्तों डेथ में बॉलिंग करनी आती है, बैटिंग से मैं बहुत ज़्यादा इनसे उम्मीद भी नहीं रखता हूं, लेकिन एक अच्छे बॉलर है, विकेट टेकर बॉलर है, समटाइम आपको ज़्यादा स्कोर खा जाएंगे लेकिन आपको विकेट दे जाते हैं क्योंकि डेथ में बॉलिंग करने आते हैं, इसी वजह से मैं इन्हें टीम में रख रहा हूँ। नीचे आएगा दोस्तों तो आपको ए मासूद का ऑप्शन मिलेगा। दोस्तों खिलाड़ी तो अच्छा है, ठीक ना, ध्यान रखना, मैं अभी टीम में नहीं रख रहा हूँ, लेकिन मैं मे भी दोस्तों इनको मैं फाइनल टीम में अपडेट कर लूँ। क्यों? क्योंकि दोस्तों ये एक तो ये टॉप ऑर्डर में बैटिंग कर रहे हैं, ओपन नहीं तो फर्स्ट राउंड, साथ ही साथ दोस्तों आपको दो ओवर बॉलिंग कर रहे हैं, और ज़्यादा मैं रिकमेंड तब करूंगा जब दोस्तों EST की टीम ना बॉलिंग फर्स्ट करे तो आप इन्हें ज़्यादा प्रेफरेंस दीजिएगा, ठीक ना, क्योंकि इनके स, इनके सामने कौन सा बॉलर रहता है दोस्तों, इन बालूच रहता है, जो दोस्तों आपको पावर प्ले में एक ओवर और दोस्तों ओवर नंबर तीन बॉलिंग करता है और ये इनके सामने रहते हैं। तो वही मैंने देखा था कि जो लास्ट में दोनों टीमों का हुआ था वहाँ पे ये आउट करके चले गए थे। बट I hope दोस्तों यदि बॉलिंग फर्स्ट करती है इनकी टीम तो आपको विकेट से पॉइंट दिए जाएंगे, तो इस प्लेयर पर आप ध्यान रखिएगा, ठीक ना, एक अच्छा ऑप्शन जरूर रहेंगे। फिर नीचे दोस्तों आपको जो इंपॉर्टेंट ऑप्शन मैं शेयर करूँ वो दोस्तों है एच रहीमी, लेकिन इन्हें ट्राई करने के लिए दोस्तों आपको एक ट्रिक का यूज करना होगा। देखो यदि आप इन्हें रखना चाहते हो किसी कॉम्बिनेशन में तो दोस्तों आपको क्या करना होगा दोस्तों, स्वीडन के जो टॉप ऑर्डर बैट्समैन है ना उन्हें टीम से आउट करना होगा, क्योंकि बंदा दोस्तों चार नंबर पे बैटिंग करने आ रहा है, ठीक ना। और यदि आप स्वीडन के टॉप ऑर्डर बैट्समैन जो ओपन कर रहा है, फर्स्ट राउंड आ रहा है, वो सभी को टीम में रखोगे और इनको भी टीम में रखोगे तो दोस्तों इसको तो बॉल मिलेगा नहीं ज़्यादा खेलने के लिए कि आपको दोस्तों बहुत ज़्यादा स्कोर करके दे। तो यदि आप इन्हें रख रहे हो तो जीएल में रखना और ऐसे कॉम्बिनेशन में रखना जिसमें आप स्वीडन टीम के एटलीस्ट दो बैट्समैन जो टॉप ऑर्डर में खेलने आते हैं उन्हें आप ड्रॉप करो, ठीक ना। फिर नीचे आएगा एस चौधरी। दोस्तों देखो सभी मैच में इन्हें बॉलिंग मिल नहीं रहा है, बॉलर अच्छा है, विकेट टेकर बॉलर है, लेकिन कंसिस्टेंट बॉलिंग नहीं कर रहे हैं, इसी बेसिस पे मैं अभी राइट now team में नहीं रख रहा हूँ। अब बात करें दोस्तों हम लोग बॉलिंग सेक्शन, पी शुक्ला आपके टीम में होने चाहिए, विकेट टेकर बॉलर है दोस्तों, सभी मैच में दो दो ओवर का बॉलिंग कर रहे हैं, विकेट ले रहे हैं, ड्रॉप कीजिएगा नहीं। फिर नीचे आएगा दोस्तों तो आपकी बहुत अच्छा बॉलर है दोस्तों, जो इन्होंने दो मैच खेला है अभी तक इलिस्टोन के अगेंस्ट, वहां पे दोस्तों दो ही मैच में आपको दोस्तों अभी तक तीन विकेट प्रोवाइड कर चुके हैं और दोनों मैच में दो दो ओवर का बॉलिंग किया। That means head to head record दोस्तों इनके सामने वाले टीम के अगेंस्ट काफी अच्छा है, तो एक इंपॉर्टेंट ऑप्शन आपके लिए डेफिनेटली रहेंगे इस मैच में। क्या दोस्तों तो आपको एस उद्दीन का ऑप्शन मिलेगा। उद्दीन दोस्तों देखो लास्ट मैच खेला नहीं है, लेकिन मैं अभी टीम में रख रहा हूँ, रखने का मैं रीजन बताता हूँ। बंदे ने अभी तक दो मैच खेला है, ठीक ना, दोनों मैच में आपको दो दो ओवर का बॉलिंग किया है और दोनों मैच में आपको एक एक विकेट प्रोवाइड किया है। और मुझे उम्मीद है दोस्तों यदि ये मैच खेलता है और कैप्टन देखो खेलेगा तो बॉलिंग देगा इसको, ठीक ना, क्योंकि विकेट टेकर बॉलर है, लाइन लेंथ मैंने इनका कल देखा है काफी अच्छा था, इसी वजह से मैं इनको टीम में रख रहा हूं। यदि ये ना खेले तो फिर आप क्या कर सकते हो, नीचे से आप दोस्तों एन मोहम्मद पे रिस्क ले सकते हो। एन मोहम्मद अच्छा बॉलर है, चांस कम मिला है और दोस्तों माइनस में आपको पॉइंट दे रहा है, इसी वजह से जनता इनको टर्म ट्राई कर रही है। लेकिन ध्यान रखिएगा यदि खेलता है तो दोस्तों आप एटलीस्ट जीएल में तो आप इन पे रिस्क ले सकते हो, ठीक ना, ना खेले तो कोई नहीं, ऊपर से यदि यसुद्दीन खेल जाए तो अपना काम बन गया। बात करें दोस्तों इस मैच से रिलेटेड हम लोग कैप्टन बीसी ऑप्शन, तो दोस्तों देखो कैप्टन बीसी एक तो आपको विकेट कीपिंग सेक्शन में ही मिल जाएंगे, आई जुबेक कमाल के फॉर्म में चल रहे हैं पूरे टूर्नामेंट में, आप उन्हें ट्राई कर सकते हो कैप्टन बीसी। बैटिंग सेक्शन से दोस्तों एस रहमान एक बढ़िया ऑप्शन है, इनका भी परफॉर्मेंस लाजवाब रहा है अभी तक इस टूर्नामेंट में। एस अहमद को दोस्तों देखो कैप्टन बीसी करना रिक्सी है क्योंकि बॉलिंग कर नहीं रहे और बैटिंग से एवरेज परफॉर्मेंस रहा है। और नीचे से मेरे फेवरेट ऑप्शन एन बालूची पे आप जरूर ध्यान रखिएगा, बढ़िया बॉलर है दोस्तों, बैटिंग का चांस मिल गया तो आपको बैटिंग से भी स्कोर करके जाएगा। बॉलिंग सेक्शन से पी शुक्ला पे आप रिस्क ले सकते हो क्योंकि कंसिस्टेंट सभी मैचों में आपको विकेट प्रोवाइड कर रहे हैं। अभी दोस्तों मैं कैप्टन जा रहा हूं ऊपर से आई जुबेक और वाइस कैप्टन दोस्तों मैं नीचे से एन बालूची के साथ जा रहा हूं। और अभी के लिए दोस्तों ये टीम अपना फाइनल टीम है। टॉस के बाद दोस्तों प्लेइंग इलेवन को ध्यान में रखते हुए कोई भी चेंजेस करना होगा कोई नहीं, मैं आपको फिर से फाइनल कॉम्बिनेशन अपडेट करके टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा। हाँ, आप सभी दोस्त टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिएगा, इसका लिंक आपको दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा। जाइए दोस्तों टेलीग्राम के साथ जुड़ जाइए। और साथ ही साथ दोस्तों यदि अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट कोशिश कीजिएगा नोटिफिकेशन का घंटी बजा दे, जिससे दोस्तों आने वाले वीडियो का आपको ईजिली नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। ठीक ना दोस्तों, फिर मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट टी टेन के वीडियो में। जय हिंद दोस्तों, take care and bye bye.